स्वाद भी सेहत भी, घर का बना देसी Aata Pasta, जो है हेल्दी भी और टेस्टी भी। अब इटालियन twist में देसी तड़का घर पे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Aata ka pasta. तो मैं यहाँ पे एक कप ले लिया है आटा और ये घर पर बहुत आसानी से बन जाता है। अब इसमें हम लोग मिलाएंगे एक चम्मच तेल और तेल मिलाने के बाद इसको अच्छी तरह से बाइंड होने के लिए थोड़ा सा हम लोग मिला देंगे स्वाद अनुसार नमक और अच्छी तरह से मिला के और थोड़ा-थोड़ा पानी दे के हम लोग इसको अच्छे से सान लेंगे। जैसे कि हम लोग रोटी बनाते हैं वैसे ही इसको बनाना है, पर थोड़ा सा टाइट रखेंगे। रोटी जो आटा गूंदते हैं उससे थोड़ा सा टाइट रखेंगे। पास्ता बच्चों को खाना बहुत पसंद आता है, पर हम लोग क्या करते हैं, बाज़ार से पास्ता ख़रीद के लेके आके वो मैदा का होता है और वही बना के हम लोग बच्चों को खिला देते हैं। तो आज जो बिल्कुल एकदम यूनिक रेसिपी है Aata ka pasta, एकदम घर पर बनाना आसान है। तो मैं यहाँ पे आटा को अच्छी तरह से गून लिया हूँ और गून के पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था। अब इसको हम लोग लोइया बना लेंगे। तो दो बड़े लोइया बनाए हैं मैंने, तो लोइया बना लिया है। अब इसको हम लोग एक चकला पे लेके और इसको बेल देंगे। जैसे हम लोग रोटी बनाते हैं उसी तरह से बेलना है और ये बड़ा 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 शेप में आप बेल सकते हैं, क्योंकि हम लोग इसको कट करके और अच्छी तरह से हम लोग एक शेप देंगे, जो पास्ता का शेप होता है वैसे ही हम लोग बनाएंगे इसको। तो मैं यहाँ पे देखिए रोटी जैसा एकदम बड़ा बेल लिया हूँ और ये साइज़ कोई मैटर नहीं करता है, गोल हो या तो टेढ़ा हो। तो एक ढक्कन ले लिया हूँ मैं, स्प्राइट बोतल का ढक्कन से आप या तो कोई भी ढक्कन से इसको काट सकते हैं। आ, ऐसे ही छोटे-छोटे पीस में इसको कटना है। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से शेप आ रहा है। फिर इसको हम लोग एक शेप देंगे, मैक्रोनी का पास्ता का शेप देंगे। तो सारे ऐसे ही आ, मैंने एक काट कट कर लिया है। तो कोई भी आप ढक्कन से आराम से इसको काट सकते हैं। तो पास्ता आपको खाना पसंद आता है तो हमें कमेंट करके बताएं, और ये रेसिपी आपको आ, कैसा लगा ये भी हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। तो ये बाकी जो आटा बचे थे साइड साइड से इसको हम लोग निकाल लेंगे। बाकी का आटा सब निकाल दिए हैं। अब इसको आ, अच्छी तरह से शेप देने के लिए आपको ऐसे बनाना है। इसे बीच से थोड़ा सा फोल्ड कर देना है और फिर साइड में जो बचेगा इसको भी ऐसे फोल्ड कर देना है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से शेप बन गया है। मैं और एक दो बना के आपको दिखा देती देता हूँ। तो ऐसे ही आपको निकालना है। ये थोड़ा सा नीचे चपक जाता है तो इसे आप तेल लगा के आराम से बेल सकते हैं। ऐसे ही आपको शेप बनाना है। देखिए कितनी सुंदर है और एकदम अच्छी तरह से बनकर तैयार होता है। तो सारा जितना भी हम लोग पास्ता है ऐसे ही आटे को गून के और कट करके और बना लिए हैं। अब हम लोग इसको उबालेंगे। तो एक पतीला में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम लोग डालेंगे एक चम्मच तेल, ताकि ये पास्ता जब बना उबले तो ये सट ना जाए और ये खिले खिले एकदम अलग-अलग आराम से उबल जाए। तो सारे पास्ता हम लोग इसमें डाल दिए हैं जो बना के रखे थे, और एक अच्छी सी उबाल आने तक देखिए कितनी अच्छी तरह से उबाल आ गया है। उबाल आने तक इसको पकाएंगे हम लोग। तीन से चार मिनट तक पकाने से ये अच्छी तरह से बन जाता है। तो जब भी पास्ता बनाए इसको अच्छी तरह से जब पानी में उबाल आ जाए तभी ये उसमें डालें, नहीं तो क्या होगा ये चपक जाएगा।
और एक साथ जुट जाने से फिर ये अलग-अलग नहीं होगा। तो तेल हमने इसलिए डाला है ताकि अलग-अलग हो जाए और अलग-अलग खिले-खिले बने। तो ऑलमोस्ट तीन मिनट हो गया है, फिर एक मिनट तक हम लोग इसको पकाएंगे, फिर चेक कर लेंगे। तो देखते हैं, देखिए अच्छी तरह से हो गया है। एक दो बार इसको चला देंगे हम लोग छनौटा का मदद से या तो कोई भी छोलनी का मदद से चला देंगे। तो ये अब उबल गया है और इसको निकाल देंगे हम लोग। देखिए एकदम आप टेस्ट करना होगा तो थोड़ा सा कोई भी एक टूथपिक से या तो चम्मच से आप टेस्ट कर सकते हैं ठंडा होने के बाद। तो इसको हम लोग निकाल लेंगे, गैस को ऑफ कर दिया है और पानी जो भी है इसको ड्रेन करके हटा देंगे। अब इसको ठंडा होने देते हैं। तब तक मैं कढ़ाई में तीन चम्मच तेल ले लिया है। अब इसमें हम लोग डालेंगे फ़ौरन। तो मैं यहाँ पे आधा चम्मच गोटा जीरा डाला है और दो कटा हुआ हरा मिर्च डाला है स्वाद के लिए और थोड़ा सा तीखापन के लिए। फिर यहाँ पे एक प्याज मैंने काटा हुआ डाला हुआ है। तो प्याज यहाँ पे डालने के बाद हम लोग इसको दो मिनट के लिए भून लेंगे और थोड़ा सा भूनेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। और पास्ता बहुत आदमी को अच्छा लगता है खाने में, बहुत स्वादिष्ट होता है। संडे को रेसिपी बना सकते हैं। इसमें फिर मैंने मिला है एक छोटा सा कैप्सिकम कटा हुआ, फिर एक छोटा सा गाजर इसमें काट के मिला देंगे। और क्योंकि ये हेल्दी है और अपना ग्रीन सब्जी भी डालने से बहुत हेल्दी होता है पास्ता खाने में। तो इसको थोड़ा सा भूनने के बाद फिर यहाँ पे एक टमाटर चॉप्ड किया हुआ काटा हुआ मिला देंगे और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। टमाटर को थोड़ा सा पानी छोड़ने तक इसमें हम लोग इसको भून लेंगे। फिर इसमें हम लोग मिलाएंगे बाकी के मसाले। तो अच्छी तरह से भून गया है। तो इसमें मैंने डाला है एक आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसमें थोड़ा सा मिला दिया है मैंने स्वाद के लिए आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर ऑप्शनल है, खट्टापन के लिए थोड़ा सा मिलाया है। और स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। और आधा चम्मच मैंने रेड चिली सॉस, आधा चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मच मैंने डाला है यहाँ पे टोमेटो सॉस टेस्ट के लिए, क्योंकि बच्चे और बच्चे को ज़्यादा पसंद आता है थोड़ा सा मीठापन, इसलिए मैंने डाला है। फिर इसको अच्छी तरह से हम लोग मिलाएंगे मसाले को, दो से तीन मिनट तक भून लेंगे ताकि ये कच्चापन इसका निकल जाए मसाले का। फिर यहाँ पे हम लोग जो पास्ता बना के रखे थे उबाल के, उसको ठंडा हो गया। अब इसमें हम लोग डाल देंगे और मसाले में अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो हम लोग इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं आपको पास्ता खाना अच्छा लगता है कि नहीं, और आटे का पास्ता अच्छा लगता है या मैदे का पास्ता। तो हमारे पास्ता सर्व करने के लिए तैयार है।